सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चेनल हिंदी ट्यूटोरियल्स को और इस घंटी को दबाना बिल्कुल भी ना भूले हमारी लेटेस्ट टेकनोलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए चीज जो है लॉक करके रखते हैं कुछ भी ओपेन नहीं कर सकते हैं जब तक आप पासोड या फिर पिन नहीं डालेंगे तो मैं आपको इस वीडियो में ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे आप पावर वर्टन का इस्तमाल करके सारी के सारी जो है लॉक को आसानी से तोड कर सकते हैं कुछ भी उसका ओपेन करके देख सकते हैं जो भी आप चाहें कर सकते हैं तो चली दोस्तों यह सब कैसे होगा मैं आपको बताता हूँ दोस्तों पुरानी ट्रिक क्या थी कोई भी जो है लॉक हो जैसे की मान लिजी यह लॉक जो है लगा हुआ है यहां पे आप देख लिए हर एप्लिकेशन में या हर एक शीज में लॉक लगा है तो आप इसे ब्रेक करने के लिए आप जए सेटिंग में चले जाते थे सेटिं करने के लिए आपको तो सेटिंग में जाना पड़ेगा उसके अलावा यह कहीं से और फोर्स इस्टॉप नहीं होगा तो हर एक चीज जो है लॉक है यहां पर आप देख लिए को यहां तक डायल भी ओपन करेंगे तो लॉक है तो यह सब लॉक कैसे हटाएंगे ओभी इसी बॉटन से तो यह मैं आपको इस वीडिो में बताने वाला हूं तो सिंपली आपको ऑपना पावर बटन जो सेकेंड के लिए प्रेस करना है उसके बाद यहां पे आपको आपको पावर ऑप को आपको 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 अफ़ opposite क्रना है तो यहां पर प्रेस करेंगे, तो आपको यहां पर एक safe mode दिखाई देगा, आपको simply safe mode में चले जाना है, यहां पर आप देख लिजिए safe mode जो है open हो रहा है, इसमें थोड़ा सक समय लगेगा, तो दोस्तों यहां पर आप देख लिजिए safe mode लिखा हुआ भी आ रहा है, तो हम application को use नहीं कर सकते हैं, आप आप देख लिए, कोई भी application open नहीं होगा, सिप आप उसे को open कर सकते हैं, जो application आपके mobile में पहले से आई थी, मतलब mobile के साथ, तो simply यहाँ से आपको setting open कर लेना, यहाँ पे आप देख लिए, कोई भी stop कर दीजिए, उसके बाद यहाँ पे आपको clear data कर देना है, यहाँ पे देख लिए सब कुछ हो चुका, इसे भी clear कर देठे हैं, यहाँ पे सब कुछ करने के बाद दोस्तों आपको home पे चले जाना है, यहाँ दोस्तों home पे आनेक बाद आपको यहाँ पर power button फिर से 2 second के लिए प्रेस करना है उसके बाद यहाँ से री स्टार्ट कर दिजिए फोन को यहाँ पर आप देख लिए हम री स्टार्ट कर रहे हैं फोन यहाँ पर आप देख लिए थोड़ा सा time लगेगा री स्टार्ट होने में तो finally हाँ पर आप दोस्तों देख लिए हमारा फोन जो है री स्टार्ट हो चुका है हम इसे जो है open कर लेते हैं यहाँ पर आप देख लिए उपन हो चुका है हमारा फोन उसके बाद जो भी आप open करेंगे हाँ पर सब कुछ जो है unlock हो चुका है यहाँ पर आप देख सकते है और इस चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए डेली एक नए नए वीडियो आते रहते हैं थैंक्यू दोस्तों